और भारतीय जनता पार्टी में सिर्फ बृजभूषण जैसा एक ही नेता नहीं है, गिना दूं तो सौ से ज्यादा नेता निकलेंगे। आप याद करिए मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का वो विधायक का प्रतिनिधि प्रवेश शुक्ला, किस तरीके से उसने आदिवासी के ऊपर पेशाब किया।
किसान आंदोलन
और ये कोई पहला मामला नहीं है, किसानों के ऊपर ये गाड़ी चढ़ा देते हैं। बिहार में राजू सिंह राजू, एक नेता नहीं कईयों नेता हैं जो संसद के भेष में गुंडई कर रहे हैं। और जब तक संसद में गुंडा मवाली जैसे लोग बैठेंगे, इस देश के लोकतंत्र को खतरा है, इस देश के संविधान को खतरा है। इस देश के प्रधानमंत्री हो, गृह मंत्री हो या भारतीय जनता पार्टी के लोग हों, इनके अंदर नैतिकता है ही नहीं।
या भारतीय जनता पार्टी का कोई भी
ये लोग गैर कानूनी तरीके से सरकार को चलाना चाहते हैं। ये तानाशाह हो गए हैं, ये भूल गए हैं कि जब जब इस देश में कोई भी प्रधानमंत्री तानाशाह हुआ है, जनता ने वोट के माध्यम से उसे उस, उसका कुर्सी छीना है। मैं डंके के चोट पे कह रहा हूं कि इस देश में संसद में राहुल गांधी जैसा नेता होना चाहिए, जो गरीबों के पास जाता है, जो किसानों के पास जाता है, जो किसानों के गले लगकर उसके अंदर की परेशानियों को सुनता है। इस देश में जरूरत है राहुल गांधी जैसे लोगों की।
लेकिन वो किसानों वैसे तो भारतीय जनता पार्टी का ऐसा मानना है कि जब से उनकी सरकार हुई है तब से भारत में कहीं भी महिलाओं के साथ में शोषण नहीं होता है। पिछले कई दिनों से भारत की जो पहलवान बेटियां थी दिल्ली के जंतर मंतर पर बैठी थी, उसके बाद उन्हें हटा दिया गया। जब सिंगोल का स्थापना किया जा रहा था, जब नए संसद भवन का उद्घाटन किया जा रहा था, तो उस समय सदन के अंदर में मुस्कुराते हुए बृजभूषण शरण सिंह जा रहे थे, सदन के अंदर थे, लेकिन देश के पहलवान बेटियों को पीटा मारा जा रहा था। आज फिर एक मामला खूब तेजी से वायरल हो रहा है। बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर में चार्जशीट हुई है, इसी को लेकर के एक महिला पत्रकार ने उनसे जब सवाल किया तो वो किस तरह से रॉडली बिहेव कर रहे हैं और किस तरह से उनके माइक को तोड़ रहे हैं जबरदस्ती, मतलब गाड़ी का गेट बंद कर रहे हैं, जबकि देख रहे हैं कि उस महिला का माइक कार के अंदर है। इस मुद्दा पे हमारे साथ में अमान है, अमान से जानेंगे कि क्या ये सब कुछ सही है। इस पे विश्लेषण नहीं होगा, लेकिन इस पे बातचीत करना बहुत आवश्यक है, तो इसलिए अमान से बात करते हैं। अमान, ये जो बृजभूषण शरण सिंह है, ये इस तरह का बिहेव कर रहे हैं, वो भी ऑन रिकॉर्ड, कैमरा चालू है तब इस तरह से कर रहे हैं, तो जरा समझिए अगर ये आदमी को ऑफ रिकॉर्ड मिल जाए तो ये किस तरह का व्यवहार करते होंगे।
जब संसद में ऐसे गुंडे, मवाली और माफिया किस्म के लोग बैठे होंगे तो केशव जी आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि इनके साथ ये अच्छा व्यवहार करेंगे किसी के भी साथ। आपको पता होगा कि ये भारतीय जनता पार्टी का सांसद जो कि अपराधी है, हत्यारा है, छेड़छाड़ का आरोप है इसके ऊपर, चार्जशीट दायर हुआ है, उसके बावजूद इसके इस इसे गिरफ्तार नहीं किया गया। जाहिर सी बात है कि जिस माफिया के ऊपर, जो कि सांसद है, जिस अपराधी के ऊपर देश के गृह मंत्री, प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा जी का हाथ हो, शय हो, वो चाहे ऑफ कैमरा हो या ऑन कैमरा हो, वो सांसद बनने के बाद भी गुंडागर्दी करते रहेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि बृजभूषण सांसद तो हैं, लेकिन इनके ऊपर कईयों आरोप है, एक दो आरोप नहीं, कईयों आरोप है। इन्होंने खुद कबूला भी है। बजाबते एबीपी न्यूज़ चैनल पर ये इंटरव्यू दे रहे थे, उस पर कबूला भी है कि इनसे एक हत्या भी हुई है, इन्होंने हत्या किया है।
बिल्कुल इनकाउंटर इनकाउंटर एक आदमी को मार
और उसके बाद इनके ऊपर आरोप है कि इन्होंने महिला पहलवानों के साथ छेड़छाड़ किया है, उनके बॉडी को गलत तरीके से छुआ है, उन इन्होंने उसका पीछा किया है और उस शोषण किया है।
महिला शोषण किया है।
और दूसरी बात, जब महिला शिकायत करने जाती हैं या फिर शिकायत करने की बात करती हैं, तब उनके घर वाले को और उनके परिवार वाले को ये डराते धमकाते हैं। तो जब तक संसद में ऐसे अपराधी किस्म के लोग बैठेंगे, देश में चाहे महिला हो या गरीब हो या किसान हो, सबके साथ इस तरीके की इस तरीके का शर्मनाक हरकत होता रहेगा।
लेकिन पत्रकारों के साथ में इस तरह से बदतमीजी होगा तो कैसे होगा?
मैं क्या
महिला महिला सांसद है स्मृति ईरानी, पहले महँगाई बढ़ता था तो सड़क पे उतर जाती थी, महिलाओं के साथ में कहीं भी कुछ होता था तो उतर जाती थी।
हम्म। हम्म।
आज के समय में पत्रकार महिला पत्रकार पुरुष के साथ में इस तरह का व्यवहार हो रहा है। अभी एक दानिश अंजार नाम का व्यक्ति को आप जानते होंगे, अमेठी में उन्हीं के क्षेत्र में जाकर के, अमेठी से वो सांसद है, वहाँ पे जाकर के रिपोर्टिंग कर रहा होता है। जैसे ही रिपोर्टिंग का कैमरा ऑफ होता है, वैसे ही भारतीय जनता पार्टी की गाड़ी, जिसके गाड़ी के बोनेट पर लगा है भारतीय जनता पार्टी का झंडा, और वो आदमी आकर के पीटने लगता है, गन निकाल करके इनको मारने की बात करता है। तो इस पे क्या लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को अब ये डर हो गया है कि 2024 में अब सरकार में नहीं आने वाला है, इसलिए से
इसीलिए तो गुंडागर्दी कर रहे हैं, इसीलिए तो पत्रकारों को डरा रहे हैं, इसीलिए तो पत्रकारों की नौकरी छीन रहे हैं। आखिर दैनिक भास्कर वाले की क्या गलती थी? आखिर उसके उसकी तो नौकरी गई। दानिश अंजार की क्या गलती थी? दानिश अंजार तो जनहित के मुद्दे पर, जनता के मुद्दे पर वहां पर ग्राउंड रिपोर्ट करने गए थे। दानिश अंजार का सवाल क्या था कि आप भारतीय जनता पार्टी को वोट मत दीजिए। दानिश अंजार का सवाल यह था, दानिश अंजार सवाल यह कर रहे थे कि आपकी तकलीफें क्या हैं, आपके मुद्दे क्या हैं, आप हमसे बात करिए, हमारे माध्यम से सरकार तक पहुंचाइए। यही तो एक पत्रकार का काम होता है। पत्रकार का मतलब क्या है कि वो एक माध्यम बनता है सरकार तक आवाज पहुंचाने का, इंफॉर्मेशन देना, सरकार की नाकामियों को दिखाना, सरकार को आईना दिखाना।
इंफॉर्मेशन देना। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन ये डरे हुए लोग हैं, चाहे स्मृति ईरानी हो या इस देश के प्रधानमंत्री हो, गृह मंत्री हो या भारतीय जनता पार्टी के लोग हों, इनके अंदर नैतिकता है ही नहीं।
या भारतीय जनता पार्टी का कोई
ये लोग गैर कानूनी तरीके से सरकार को चलाना चाहते हैं। ये तानाशाह हो गए हैं, ये भूल गए हैं कि जब जब इस देश में कोई भी प्रधानमंत्री तानाशाह हुआ है, जनता ने वोट के माध्यम से उसे उस, उसका कुर्सी छीना है।
इंदिरा गांधी,
और मायावती चार बार की मुख्यमंत्री रही, लेकिन उनके गलत नीतियों को, उनके गलत चीज़ों के वजह से वो सर, वो राज्य को संभाल नहीं पा रही थी, इसलिए जनता ने उन्हें वोट नहीं किया, भारतीय जनता पार्टी पर भरोसा किया। लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप संसद में गुंडा और मवाली जैसे लोगों को आप संसद में बैठा रहे हैं, चाहे वो इंदिरा गांधी हो, चाहे किसी राज्य का मुख्यमंत्री हो। पंद्रह साल लालू प्रसाद यादव ने बिहार में भी राज किया, उनकी भी तो सत्ता गई। नीतीश कुमार ने भी राज किया, मुलायम सिंह यादव जी ने भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे।
मायावती।
लेकिन मैं डंके के चोट पे कह रहा हूँ कि इस देश में संसद में राहुल गांधी जैसा नेता होना चाहिए, जो गरीबों के पास जाता है, जो किसानों के पास जाता है, जो किसानों के गले लगकर उसके अंदर की परेशानियों को सुनता है। इस देश में ज़रूरत है राहुल गांधी जैसे लोगों की।
लेकिन वो किसानों के पास जाते हैं, गैराज में जा कर के वो बाइक मैकेनिक का काम सीखते हैं, उसके साथ साथ ट्रक पे जा कर के चढ़ कर के ट्रक के ड्राइवर की समस्या को सुनते हैं, ट्रैक्टर चलाते हैं। और इसके बाद में भारतीय जनता पार्टी के आईटी सेल ये काम करती है कि इनके जो भी काम है इस काम का एक क्लिप निकालती है और उस क्लिप के जरिए ये मैसेज देने की काम करती है कि 2024 में राहुल गांधी नहीं आने वाले हैं। तो ये अब होगा ये कि 2024 के बाद ये मैकेनिक का दुकान खोलेंगे, गैराज खोलेंगे, ट्रैक्टर चलाएंगे, इस तरह का मीम्स बनाया जाता है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जब से 2014 के बाद इस देश में सत्ता में आई है, कांग्रेस की छवि खराब करने के लिए हजारों करोड़ रुपया खर्च किया है, हजारों करोड़ रुपया खर्च किया है।
पप्पू,
लेकिन मैं फिर कह रहा हूं कि अगर आपको लोकप्रिय नेता बनना है, अगर आपको लीडर बनना है, तो आपको जनता के बीच में रहना होगा। आपको जनता को डराना नहीं होगा, जनता के डर को समझना होगा, जनता की परेशानियों को सुनना होगा। और राहुल गांधी अभी वही कर रहे हैं जो आज से 10 साल पहले उनको करना चाहिए, वो अब कर रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो काम, भारतीय जनता पार्टी के नेता को जो करना चाहिए, उनके लोगों को जो करना चाहिए, वो नहीं कर रहे। वो
स्मृति ईरानी मौन क्यों है ये बताइए ना।
मौन क्यों डरी हुई हैं। अब क्या वो क्या करेंगे, किस चीज पर जवाब देंगे? प्रधान जब जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 सालों में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया, तो उन्हें भी इस बात का डर है कि हम, हम हमसे पूछा जाएगा, हमारी नाकामियों को आईना दिखाया जाएगा। उन्हें इस बात का डर है और इसलिए ये अब गुंडागर्दी पर उतरे हैं। और भारतीय जनता पार्टी में सिर्फ बृजभूषण जैसा एक ही नेता नहीं है, गिना दूं तो 100 से ज्यादा नेता निकलेंगे।
अजय मिश्रा टिंकू, किसान आंदोलन,
आप याद करिए मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का वो विधायक का प्रतिनिधि प्रवेश शुक्ला, किस तरीके से उसने आदिवासी के ऊपर पेशाब किया। और ये कोई पहला मामला नहीं है, किसानों के ऊपर ये गाड़ी चढ़ा देते हैं।
बिहार में राजू सिंह राजू।
बिहार में राजू सिंह राजू, एक नेता नहीं कईयों नेता हैं जो संसद के भेष में गुंडाई कर रहे हैं। और जब तक संसद में गुंडा मवाली जैसे लोग बैठेंगे, इस देश के लोकतंत्र को खतरा है, इस देश के संविधान को खतरा है।
चलिए, तो अमान थे और अमान से हमने ये जाना, लेकिन साथ ही साथ एक मैसेज ये देना बहुत आवश्यक है कि जिस तरीके से आज के समय में लोकतंत्र की हत्या किया जा रहा है और जो भी व्यक्ति अगर मुखरता से सवाल उठा रहा है, चाहे वो सदन के अंदर हो या सदन के बाहर हो, सदन के बाहर में अगर कोई पत्रकार सवाल कर रहा है कि आप किस मुद्दा पे लोगों को वोट कीजिएगा, किसे वोट कीजिएगा, जो आदमी ने वादा किया था वो मुकम्मल नहीं कर रहा है तो आप उसे क्यों वोट कर रहे हैं, अगर ये सवाल कर रहा है तो उसके जो गुंडे हैं वे ज़बरदस्ती उस आदमी को पीटने लगते हैं, मारने लगते हैं, जान से मारने पे उतारू हो जाते हैं। इस तरह के जो संसद के अंदर बैठे हुए लोग हैं, बृजभूषण शरण सिंह टाइप के जो लोग हैं, वो किस तरह से महिला पत्रकार के साथ में ऑन रिकॉर्ड, जब कैमरा चालू है तब इस तरह का अगर हाल है तो समझिए अगर ऑफ रिकॉर्ड की बात किया जाए तो वो किस तरह का बर्ताव करते? ये सब सोचने वाली बात है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अंदर में जो नेता है उन लोगों को भी सोचना चाहिए, जो 2014 से पहले सड़कों पर उतर जाते थे सिलेंडर लेकर के, जो प्याज का माला पहन करके सड़कों पर उतरते थे कि महंगाई बढ़ गई है, टमाटर लेकर के सड़कों पर उतरते थे, किसानों के हित के लिए उतरते थे, आज ना वो किसानों के लिए उतर रहे हैं, आज ना वो सड़क पर उतर रहे हैं प्याज का माला लटका करके। तो इस तरह से कैसे चलेगा भारत का विकास, कैसे होगा? भारत के जो प्रधानमंत्री हैं दूसरे देशों में जाते हैं तो वो खूब भारत का गुणगान करते हैं, गौतम बुद्ध की भूमि से आने वाले अपने आप को बताते हैं, लेकिन यहाँ पे किस तरह से हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको आपस में बांटा जाता है। अभी हाल ही में जो सीमा नाम की लड़की आई है, पाकिस्तान से चल के आई, वो चार देश को भ्रमण करके इंडिया पहुंचती है। क्या इसके ऊपर में सवाल नहीं उठता है कि वो आदमी किस तरह से इंडिया में एंट्री कर जाती है? इस पे रॉ और हमारे जो देश के और एजेंसियां हैं उन लोग के ऊपर सवाल उठता है। अगर वहीं अगर हैदर के साथ में आती तो सच में कहा जाए तो ये बहुत बड़ा मामला हो जाता है। ये लोग कहते हैं कि पाकिस्तानी पाकिस्तानी से प्यार कर लिया, लेकिन इस पे डिबेट नहीं हो रहा है। सच में इस सब पे डिबेट होना चाहिए और आज के बाद से हम लोग कंटिन्यू इस टाइप की जो बातें होगी बात करेंगे और आपको अच्छा लगेगा तो बताइएगा, इस पे और सारा एपिसोड डेली बनते रहेगा। नाम हमारा केशव है, साथ में अमान थे। बहुत बहुत धन्यवाद।